है यह वह वेल्कम तु स्टर्फिस ट्रैवल एक्सप्लोर कॉर्प्रेशन हम एक ट्रैवल एजिन्ट है डेली में बेस्ट है और दुनिया भर के पैकेज़ बनाते हैं तो हमारे क्लाइन्ट की काफी सारी कॉशनेर होती है डिफरेंट इफरेंट दिफरेंट लोकेशिन को लेक एक बहुत ही फेमस डेस्टिनेशन है बेसिकली वह इसलिए फेमस है क्या देखने लाइक है क्या क्या अक्टिविटी आप एज उफ नौ जुलाई लाइक की सब्सक्राइब आफ में आपको मैं इन्फोर्मेशन दूंगा तो है वीडियो आपके लिए बहुत यूस्फल रहे अगर आपने अभी तक नहीं किया तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें अपने कमेंट बॉक्स में वीडियो के बाद अगर कुछ हमसे या आपके कुछ कंसर्ण से कोश्चन से तो आप कमेंट भी कर सकते हैं या इधर डीवी डीटेल्स पे हमें कॉल वट्सेप या इमेल भी कर सकते हैं तो जैंटिंग हायलेंड्स है कॉलालंपूर से एक सो दस किलोमेटर की दूरी पे वहां जाने में लगबग 2-3 के घंटे के बीच का डूरेशन लगता है और वो बहुत फेमस है अपने थीम पार्क्स के लिए वहां पे बहुत सारी राइड्स आपको मिलती हैं बहुत सारी एक्टिविटीज करने को मिलती हैं लेकिन जो जैंटिंग हायलेंड्स साथ से कुछ साल पहले था यानि अगर आप साथ-8 सा सालो से वहां पर थीम पार्क्स क्लोज और है तो इक्तिविटीज लिमिटेड है तो कभी और कभी इंडोर इन में चलता रहता है और यह फिदना थे सारी और धीजिशन और में और प्लान सूर पर नया 소개 है इसा पसिबल नहीं ऐसा तो आप अपने प्लान को जाने को या this मैंक्सिमम तू नाइट से जादा जैंटिंग हाइलांड में ऐस जुलाई 2019 के चैकॉर्डिंग ना ले वन नाइट या टू नाइट मैक्सिमम अब वहाँ पर आपक्तिविटीज कर सकते हैं वह मैं आपको अभी बताता हूं सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं वीजा के ल कि according आप बनाए उसके अलावा अपनी एटिकेट्स साथ में अपनी ट्रैवल आइटनरी और हूटल वाउचर को लगा के अप्लिकेशन अपनी फॉरवर्ड करें आपका वीजा लगके तुरंट आजाएगा और अगर आपने एटिकेट्स बुक नहीं भी करी हैं तो वह as of now आसकते हैं नहीं बुक किया है तो सिर्फ अपनी ट्रैवल प्लैनिंग कि मैं इस जगह इस डेट पर जाना जाता हूं आप यह इंफॉर्मेशन अपने ट्रैवल एजिंट को दें वह आपके बिहाब पे आपका मलेशन वीजा लगवा कि आपको देदेगा जादा जानकारी क प्राइबेट टैक्सीज प्राइबेल जाता हैं तो जैन्टिंग फव्लेंड्स है ओपर का लैंड्स तो बिसिक ली वह सेंजीडे fall कि अगर आप उनको हिमाल्या जेकर नौर्थ इंडिया में तो उसके कंपारेजन नहीं हो सकता लेकिन एक सिर्फ बहुत सुन-दर है और ब और कुछ-कुछ आपको मैं हिंट देता हूं कि जैसे आप वेस्टन गाट्स जाते हैं महारास्ट्रा गोवा करनाटका तो कुछ-कुछ वैसा मिलता हुआ वहां का अरोमा है वहां का एक्टिविटीज के लिए आपको काफी सारी चीज़े अभी भी अवेलेबल हैं मैं आपको step by step बता देता हूं सबसे पहले तो वहां का एक्सपरियंस आप जरूर लीजिए जो है केबल कार का जैंटिंग हाइलेंड के लिए वन वे केबल कार आपने वह केबल कार से ही आपको वहां का बहुत कुछ व्यूज आपको बहुत पिचर्स को आपकी जरनी रहेगी थोड़ी सी जरनी है लेकिन उसमें भी आपको मजा आ जाएगा बहुत आपको आप जॉआ करेंगे उसको तो केबल कार आप जरूर लें केबल कार के त्रू आप जिब जब जैन्टिंग हाइलेंड में एंटर करते हैं तो फर्स्ट आपका यही होगा कि जैन इनलंड की स्टार्टिंग के लैंट कर से होगी तो नमबर वन पे क केबल कार में आपको सिजेस्ट करूंगा कि अगर आप जन्डिक आइलेंस दा रहे हैं तो सबसे पहला आप केबल कार जरूर एक्सपीरियंस करें दूसरा वहां का एट्मॉसफेर एट्मॉसफेर रात एकदम आपको वहां दिखे का एकदम क्लियर स्काय और बहुत सारे तारे अगर आप लकी रहे तो ग्यलक्टिकिंग वहां आपको मिल सकता है उसके ङ्यूब हुता कि घ्लकिक गलाकिव उन यह आपको हुएनós ठुड़ा हों सकता है उसके अलावा वहांका जो फर्धन और घ्लरी हवाई हमेशा लगेगी तो थोड़े से लाइंट या हैवी bit काटन या लाइट वूलन्स ऐसे कपड़े लेकर जाएं क्योंकि थोड़ी बोड ठंड आपको वहाँ पे डेफिनेटली लगेगी आप चाहे कभी भी जाएं तो ऐसा नहीं कि आप वहां समर्स में जा रहे हैं तो आपको लगे और आपको ठंड लगेगी आपको अगर आप लाइट वूलन्स पहनते हैं तो आपको नहीं चुबेंगे अगर आपका यह कोश्चन है कि लाइट वूलन्स पहलने से कहीं ऐसा नहीं परसीने आ जाए मैं अंकमफ़टेबल फील करूं तो ऐसा नहीं होगा आप अगर लाइट पहल होडों करना चाहते हैं तो थिक कॉल लीघे और उसको भी अगर और होड़ना चाहा रहें तो अपनी शर्ट के अंदर री टी-शLast को पहलडी आरइग्श को कहले तो इस त्रीके से आप उसका कर सकते हैं लिकिन परक्लाइं बिलीज त нельзя राइघ ठेक्टेमंट करोंगा क आपको यादो बहुत साल पहले ये शो आता था जिसमें बताया जाता था कि बिलीव इट और नॉट की कभी ऐसे भी लोग हैं जो नोंने ऐसे चमतकार भी किया है कभी ऐसा भी हो है तो समग्तों सम स्टोड फैसिनेटिंग स्टोरी थे बिलीव इट अपकोई में बहुत इसे इपक्रीपर नॉट की आप लोग अभी मतलब पर नजर नहीं गई होगी लेकिन टाइमस ऑफ लिबीअ नॉट की न्यूस्पेपर में भी इसका रिप्लीज बिलीव इटर नॉट पर न किसी आदमी ने कभी इतना वेट उठाया, किसी ने अपने मुछों से इतना वेट उठाया, किसी ने दांत से प्लेन को खीज दिया, तो ऐसे बहुत अमेजिंग फैट्स, इस नोट अल्ली अबाट स्ट्रेंथ की ताकत की बात है, नहीं, बहुत अमेजिंग चीजों के बारे म उसमें बताया जाता है, तो बच्चे अगर आपके साथ हैं, तो वो डेफिनिटली इसको इन्जोय करेंगे, तो इसको अपनी आइट्नेरी में जुरूर इंक्लूड करें, फोर्थ वहां पे है कसीनो, कसीनो जेंटिंग में बहुत इसली अवेलेबल है, वहां पे आप करेंगेगेगा, जब आप आप कसीनो जाते है, मने करसी को काइण में उखनी करा सकते हैं, औरम ने जो हमारे पास इंफ्रमेशन आई है उसके इसाफ से चैनीज यूवान भी वहां पे एकसेप्ट होने लगे हैं तो इंडिन रुपी फोरेक्स में एक्सचेंज करके आप इन में से कोई भी करेंसी लेकर वहां पे एक्सचेंज करा सकते हैं और वहां पे ध्यान रही है कि आ सेफ और साउंड होना बहुत जरुरी है तो कसीनो में आप जाएं एंटर्टेंटमेंट करें इंजॉय करें लेकिन पासपोर्ट का भी ध्यान रखें फिफ्थ है वहां का गेमिंग सेंटर वहां पे दुनिया भर कि आपको गेम्स मिलेंगी उनके नाम बताना सभी का तो बह बनाया हूँ एक आइस का तो वहां पर भी आप जाकर बहुत इंजॉय कर सकते हैं जो मैं आपको बता रहा हूं की मिन अंटर्टिक उन्होंने बनाया हूँ इसका नाम स्नो वर्ल्ड है तो वहां पर जरूर जाएं आप वहां पर बहुत बहुत जादा एंजॉय करेंगे आपको बहुत ठंनी लगेगी वहां पे आपको जो स्नो बूट्स है जिसा आइस बूट्स कहते हैं और साथ में जो जैकेट्स और यह सारी चीज़ आपको मिल जाएंगे वह उसका चोटा सा फी लेते हैं और आप जाके उनको यूज कर सकते हैं फिर वाप सीमन को रिटरन कर द दूसरी जाएंगे तो रास्ते में कोई पेंसल स्केच वाला भी आपको मिल सकता है जो आपको स्केच बड़ बना के आपको दे देगा कोई शांदार सा रेस्टरूंट आपको दिखा जिसमें आप लोगों ने अपना लंच किया या कोई बहुत अच्छा सा आपको पब दि गीपना आप केच लेकिन साथ झ फबनी और नैंगजर चिर्जांब हैसं सा आपको प्षयं एक तरफ हां और गेम जागा तरफ रहे हैं अगर आप सारे पैसे हिरा ड़गाए तो बहुत जादा मत खेलिए ने नेक्स देस्टिनिशन है जो मैं आपको रिक्मेंट करूंगा वह है चिंस्वी केव टेंपल जैसे नाम से पता लगता है चिंस्वी कोई डीटी है फूजान प्रोविंस जो चैना में है वहां पे उनको माना जाता है तो किसी चैनीज ट्रेडर ने इने बनाया था और यह ले ट्राइबल रहते हैं वह यह मानते थे कि यह जो टेंपल है यहां पर इविल स्पिरिट्स नेगटिव स्पिरिट्स से लोगों को बचाता है तो अगर आप कल्चरल इंसाइट के थ्रू आप थोड़े से इंट्रस्टेड हैं कि जैंटिंग का पकल्चर एक्स्प्लोर कर आते हैं और फिलॉसपी में आपका इंट्रस्ट है तो यह डेस्टिनेशन में जाके आप जरूर एक्स्प्लोर कर सकते हैं तो बेसिकली जैंटिंग हाइलेंड में दो मेजर अट्रैक्शन से इंडोर थीम पार्क एंड आउट्डोर थीम पार्क में गेम्स हैं कसीनोज हैं पब्स हैं रेस्टिणार है raising रहती है वह दो थीम पार्क में बेसिकलीní राइट हैं बहुत जादा तो हमारे पास जो इंफरमिशन आती है वह यहिए कि मेसे इन दोनों थीमे पार्क में सुछ-ना-कुछ चलती रहती है इंडोर थीम पार्क ओपन होता भी है तो उसमें बहुत सारी एक्टिविटीज शायद वह अवेलेबल नहीं करा पा रहे है इस वग्ड और थीम पार्क में भी कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी एज अफ नौ जुलाई 2018 में चल रही है लेकिन उसके हलाव भी को आप बहुत कुछ है करने को आप वो कर सकते हैं आप अगर हमसे आइडिली पूछे तो वन या टू नाइट मैक्सिमम आप जैंटिंग हाइलेंड्स में रखें कौलालंपूर के साथ या फिर आप लंकावी और पेनां कहीं पर भी जा रहे हो मलेशा किसी और डेस्नेशन म आप बार सकते हैं इसके बारे में ज्यादा जानकारी के लिए या आइटनेरीस के लिए या आइडियल ट्रैवल प्रोग्राइमिंग के लिए या बैस्ट प्राइस के लिए आप डीवी डीटेल्स पे हमें कॉंटैट करें हम आपको डेफिनिट्ली एसिस करेंगे वन नास देखें वह बेसिकली इस हिंदू टेंपल हीज और वेरी ओल्ड हिंदू टेंपल उसको बनाये गया था अठारा सो नभे या इक्यानवे के दोरान एक इंडियन ट्रेडर थे उन्होंने उस जगह को देखा और ही वस हाइली इंप्रेस्ट तो वहाँ पर उन्होंने लॉड मुरुगन जो कि तमिल में एक बहुत ही पॉपुलर डीटी है और लॉड मुरुगन जो है वो उनका दूसरा नाम कहें या उरिजिनल नाम कहें वो ह नाम है कार्थिके हमने सुना भी होगा कि बहुत शिव और माता पारवती के जो बेटे थे लॉड गनेशा उनके भाई थे लॉड कार्थिके तो इनके नाम जो तमिल में फेमस है वो है लॉड मुरुगन के नाम से और यह टेंपल उनके लिए बनाया गया है उनकी यां चड़के हम उसमंदिर में जाते हैं तो बहुत जङदाता है माले में 272 नमबर तो लगता है नमबर है लेकिन देरे देरे आप चल सकते हैं और वह गुफा में जा और आप बिलकूल स्टार है तमिल में रजनीकान जो काफी हिंदी मुईज में भी आ चुके हैं वहाँ पर विजिट कर चुके हैं तो एक बहुत अच्छी डेस्टिनेशन है जब आप जाई रहे हैं अगर आप एक जिगह से दुसरी जिगह जा रहे हैं यह रास्ते में ही पड़ता है तो आपके प्रतीमा भी आपको दिखेगी आप फोटोग्राफी भी कर सकते हैं वहाँ पे सारे रेस्ट्राव वेजिटीरियन हैं आप अलग अलग रेस्ट्राव में भी जा सकते हैं और कुछ डिवोशनल शॉपिंग भी महाँ पर आप कर सकते हैं तो बहुत ही और्गनाइज जगह है वहाँ पार्किंग की कोई प्रॉब्लम नहीं है इस तरह की को इश्यू नहीं है तो आप बिलकुल वहाँ पर जाहिए और डेफिनिटली आप बहुत इंजॉय करेंगे जैंटिंग में और बाटू केवस में भी थैंक यू फोर वाचिंग दे वीडियो आपका दिन शुप प्रॉब्लम चारी झाल झाल